हेलो फ्रेंज वेलकम टो माई चैनल आज हम बनाएंगे दो डिफरेंट टाइप के इंस्टेंट कॉल्ड कॉफी जो सब को बहुत ज्यादा पसंद आती है और यह बहुत ही आसानी से बन जाती है सबसे पहले बनाएंगे कॉल्ड कॉफी इसके लिए आप एक बाउल में ले लिजी देर चमत इंस्टेंट कॉफी इसके साथ ही आप इसमें डाल दीजी तीर चमत चीनी अगर आपको ज्यादा मिठा पसंद है तो थोड़ी से क्वांट्री और चीनी की बढ़ा सकते हैं अब मै मैंने यायाप लिए है थोड़ा सा गुणोना पाने जिससे चीनी है और कauफी असाने से घुल जाएंगे तो आप गुंगने पानी महें से घुली तो हमारे यहा示 यहां पर कॉफी अच्छे से खुल गई है तो इससे हम डाल देंगे एक में लिए एक मिक्सिजार में पहीं अब इसे एक मिनिट लिए अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे तो देखे हमारी कॉफी यहाँ पे बनके रैडी हो गई है तो मैंने यहां पर लिया एक ग्लाफ और इसे हम डेकॉरेट कर लेंगे किसी भी चॉकलर से लग से आप इसे डेकॉरेट कर चकते हैं तो हमारी यहां पर ग्लास भी रेडी हो चुका है तो इसमें हम डाल देंगे अपने कॉफी को और इसके ऊपर हम स्प्रिंकल कर देंगे थोड़ा सा इस्टे कॉफी जिसे इसका तेस्ट और ज्यादा बढ़ जाएगा तो हमारी बहुत ही तेस्टी और इजी कोल कॉफी बनके रेडी हो चुकी है इससे आप ठंडा ठंडा सर्फ करें यह आपको बहुत ज्यादा पसंदाएगी तो इससे आप अपनी घर में एक बार जरूर ट्राई करें तो चलिए बनाना से सुरू करते हैं चॉकलिट कोल कॉफी इसके लिए हम एक पॉल ले ले लेंगे और इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच instant कॉफी पाउडर इसके साथ ही आप डाल देंज Стे तीन चम्मच चीनी जब लें आप टाल आप कोई भी चॉक्लिट बार ले सकते हैं और इसे हम तोड़ के डाल देंगे जिससे जो यह असाने से मिक्सी में पीछ जाएं अब हम इसमें डाल देंगे चार आइस क्यूब और जो हमने घोल बनाया तो कॉफी का उसको भी हम इसमें डाल देंगे इसके साथ ही आप डाल देजिए चिल्ड फुल क्रीम मिल्क यह एक ग्लास है और हम डाल देंगे इसमें दो चमच भरकी चोकलेट आइस क्रीम इससे टेस्ट बहुत जादा अच्छा आता है और जो कॉफी है बहुत जादा क्रीमी और टेस्टी बनती है तो इसे हम ब्लेंड कर इसमें हम अपने कॉफी को डाल देंगे हमारी बहुत ही तेस्टी और एजी चॉकलेट कॉल्ड कॉफी बनके रैडी हो गई है अगर आप चाहें तो इसे ऐसे भी सर्फ कर सकते हैं या इसके उपर आप डाल देजिए एक स्कूप भर के चॉकलेट आइस्क्रीम और इसे आप ठंड़ा ठंड़ा सर्फ करें अगर आपको हमाई यह रैस्पी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक शेर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले और बैल आइकन को भी प्रेस करना ना भूले ताकि हमारे आने वाली हर रैस्पी का नोटिफिगेशन आपको मिलताए